आज हम आपको वेदिका किचन किंग में बताएंगे घर पर पलूदा कैसे बनाएं देखे हमने आदा केजी दूद ले दिया, एक बॉल में सेमेर ले लिया और हमने चीनी में पाइनपर फ्लेवर डाल दिया और केसर डाल दिया और इलाइची दाना डाल लिया अब हम दूद को गैस पर रखेंगे अब दूद को अच्छे से पकने देंगे देखिए अब हम दूद में बाल अच्छे से आ रहा है अब हम इसमें डाल देंगे सेमिया सेमिय के हम दो से तीर मिनट तक पकने देंगे अब हम देखिए हम इसमें डाल देंगे चीनी का मिश्रन जो हमने पहले तयार करके रख लिया है पाइनपर फ्लेवर आपको बजार में असानी से मिल जाएगा देखिए इससे कलर कितना अच्छे आएगा अच्छे आएगा अच्छे अच्छे सूबल रहा है अब देखिए हम इससे ढख के छोड़ देंगे ताकि ठंडा हो जाए अब आम इसे रख देंगे फ्रीज में रख देंगे दो से तीन घंटे के लिए ताकि फलूदा जब ठंडा हो जाता है तो टेस्ट अच्छा आता है देखिए अब हमारा फलूदा जो है फ्रीस हमने इसको निकाल लिया ठंडा हो गया कि अब भी देखने कितना बड़िया लग रहे है देखने में अब हम इसे एक बावल में निकालेंगे अब देखिए हम बावल में इसको निकाल लेते हैं अब देखिए हम इस पर ड्राइफूट डालेंगे और आइसक्रीम डालेंगे आइसक्रीम से टेस्ट और अच्छा आएगा देखिए अब हमारे यह पलूदा बन के तयार है अगर आपको हमारा चैनल पसंद है तो प्लीज लाइक किजिए सब्सक्राइब किजिए और प्रेस बेल आइकन